नमस्कार, आप देख रहे हैं टूडे जुनून और मैं हूं आपके साथ अंबुज उपाध्याय। टूडे जुनून की टीम राजस्थान विधानसभा चुनाव जो नज़दीकी हैं उनकी कवरेज के लिए जयपुर में स्थित है। यहाँ पर कल हमने देखा, आपने देखा होगा कि हमने यहाँ की जो ज़मीनी राजनीति यानी कि राजनीति की जो विरासत है उसको संभाले हुए जो किले हैं उनके बारे में बताया। इस समय मैं मौजूद हूँ, मेरे साथ मौजूद हैं Sumer Singh चौहान जी जो कांग्रेस के नेता हैं और समाज सेवी भी हैं। सर, क्या कहना चाहेंगे, कैसा चल रहा है राजनीति का दौर?
देखिए, वर्तमान समय में सबसे पहले तो मैं आपको बहुत बहुत बधाई देता हूँ कि राजस्थान की धरती हमारे अतिथि सम्मान की धरती है, ये मेहमानों की धरती है।
जी। जी।
यहाँ पे आप सबका पूरा स्वागत है, अभिनंदन है, सत्कार है।
जी।
और जैसे जैसे आप राजस्थान की भौगोलिक स्थिति के बारे में जानेंगे तो यहाँ की राजनीतिक के जो दबे हुए कुंचे हैं उनको भी आप बाहर बेहतरीन तरीके से निकाल लेंगे।
जी।
सवाल आपने अभी किया कि राजस्थान की राजनीति की क्या हालत है, तो वर्तमान समय में कांग्रेस पार्टी की सरकार यहाँ पे है और हम लोगों ने कड़ी मेहनत करके पिछली जो 2018 में जो पूर्व बीजेपी की सरकार थी वो वसुंधरा राजे की सरकार थी और वसुंधरा राजे महलों से बाहर नहीं निकलती थी, उनके मंत्री उनके विधायक उनसे मिल नहीं पाते थे, तो आम जनता कहाँ मिल पाती थी।
जी। जी।
इसी तरह से इसी तरह से कांग्रेस ने एक माहौल डेवलप किया और कांग्रेस की पूर्ण बहुमत की सरकार यहाँ पे बनी। वो नो डाउट आदरणीय सचिन पायलट साहब का उसमें बहुत बड़ा रोल रहा, आदरणीय अशोक गहलोत जी का भी बहुत बड़ा रोल रहा और वर्तमान समय में अशोक गहलोत जी मुख्यमंत्री हैं। अगर ये जोड़ी वापस कायम रहेगी तो किसी भी व्यक्ति को आप जाके पूछिए, सरकार की जो कल्याणकारी योजनाएं हैं, पायलट साहब का जो संघर्ष है, उसकी बदौलत पुनः कांग्रेस की सरकार यहाँ पे आ जाएगी।
जी। मेरा सर यही प्रश्न था, अधिकतर मीडिया में देखने को मिल रहा है, साथ ही कुछ जो आपके विपक्षी हैं वो एक तरीके से दाव लगाए हुए हैं सचिन पायलट और गहलोत जी के बीच जो टकराव है, या क्या स्थिति, क्या कहना चाहेंगे सर, आप अंदरूनी उन चीज़ों को जानते हैं।
देखिए, आज आपका मेरे से ये सवाल पूछना ये बेहतरीन सवाल है क्योंकि आज इस पे निर्णय होना है।
जी। जी।
इधर सचिन पायलट साहब ने पंद्रह दिन का अल्टीमेट दिया जो लगभग लगभग तीस तारीख को पूरा हो जाएगा, यानी कल पूरा होने को है वो। और आज आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष खड़गे जी के नेतृत्व में एक सभा रखी गई, एक मीटिंग रखी गई है दिल्ली के अंतर्गत, जहाँ आदरणीय अशोक गहलोत साहब भी पहुँचे हैं, आदरणीय सचिन पायलट साहब भी पहुँचे हैं। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि
क्या उम्मीद लग रही है मतलब?
देखिए, पॉजिटिव उम्मीद है, पॉजिटिव उम्मीद है और सचिन पायलट साहब को इग्नोर नहीं कर सकती पार्टी।
जी।
उसका रीज़न ये है कि यूथ आइकन है, बहुत बड़ा दबदबा है
और चौहान साहब के पास एक्सपीरियंस है।
गहलोत साहब के पास, गहलोत साहब के पास एक्सपीरियंस है।
हाँ जी, गोवा गहलोत साहब।
तो अब क्या है कि काफ़ी तीन बार सीएम रह लिए, कुछ बड़ा दिल उनको भी रखना पड़ेगा, कुछ बड़ा दिल पायलट साहब को भी रखना पड़ेगा, जिसकी बदौलत सरकार रिपीट, क्योंकि सरकार देखिए आज नरेंद्र मोदी जी का जो कार्यप्रणाली है, आपने देखा कल संसद भवन का उद्घाटन हुआ।
आएंगे सर, उस उस चीज़ पे आऊँगा मैं। उसी में मैं सबसे पहले तो ये पूछना चाह रहा था आपको, जिस तरीके से वहाँ पर जो एक राजदंड जो पहले नेहरू जी को मिला था, वो काफ़ी चर्चा का विषय बना रहा, उसको उन्होंने स्थापित किया संसद में, जो लगभग आज़ादी के सत्तर साल तक दूर रहा था वो संसद भवन से।
देखो, चाहे राज का दंड हो चाहे राजा का दंड हो, ये दंड शब्द लोकतंत्र के इतिहास से हटाया गया था, वो कांग्रेस पार्टी की देन थी। और दंड शब्द वापस पुनः स्थापित करने की जो देन हो रही है वो मोदी जी कर रहे हैं। ये मोदी जी जो जिस तरह की राजनीति कर रहे हैं, मैं नहीं मानता ये वर्तमान समय में देश को विकसित कर सकती है, देश को उस उस मुकाम पे ले जा सकती है। इस तरह की, की भावनाएं इनको हटानी पड़ेगी। उद्घाटन राष्ट्रपति जी का मेन होना ज़रूरी था वहाँ पे।
विपक्ष के नेताओं को भी होना चाहिए था।
अब विपक्ष के नेता तो मांग कर रहे थे ना भाई, जब सर्वोच्च पद इसका राष्ट्रपति जी का है तो राष्ट्रपति जी वहाँ पे होने चाहिए थे, राष्ट्रपति जी चीफ गेस्ट होने चाहिए थे, राष्ट्रपति जी को फीता कटवाना चाहिए था। अच्छा, बड़ा दिल रख के अगर कटवा देते फीता, उद्घाटन उनके नेतृत्व में करवा देता, महिला शक्ति को एक बहुत बया, बड़ा नया आयाम मिल जाता, तो कहाँ आपत्ति थी इन लोगों को? पर आपत्ति थी कि मीडिया कैसे कवरेज करता, नरेंद्र मोदी जी कपड़े कैसे पहनेंगे, ये सब चीज़ें जो है वो वर्तमान समय के लिए अवरोधक है।
मतलब फ्रेम में फ्रेम में आना चाहते थे मोदी जी, मतलब एक फोकस बना रहे कि बस बीजेपी में अगर कोई है।
हाँ हाँ, फ्रेम में हर जगह देख लीजिए आप। हाँ हाँ, हर हर जगह
इसके साथ ही सर मेरा आपसे एक प्रश्न था कि जिस तरीके से 2016 में नोटबंदी हुई, 2000 के नोट को लाया गया, हज़ार के नोट को बंद किया गया, उसके बाद फिर अभी आरबीआई के द्वारा 2000 के नोट को फिर बंद किया गया है, क्या समझ रहे हैं ये कुछ राजनीति से प्रेरित है या चुनाव नज़दीक है उसको लेकर के कुछ?
फैशन जी, कई विद्वानों ने ये कहा है, बाहर के जैसे ऑस्ट्रेलिया के विद्वानों ने कहा है, कई लोगों ने ये कहा है कि एक राजनेता का अनुभवशील होना बहुत ज़रूरी है, पढ़े लिखे होना बहुत ज़रूरी है। इसी सेंटेंस में मेरा आपका उत्तर मिल गया। कहने का मतलब ये है कि बिना किसी आरबीआई के गवर्नर की परमिशन लिए बगैर, बिना किसी रिजर्व बैंक के किसी अधिकारी की सहमति लिए बगैर आप नोटबंदी कर देते हो, जनता को लाइन में खड़ा कर देते हो और नतीजा जीरो। नोट चालू करते हो, वापस उसको बंद करते हो, नतीजा जीरो। भारतीय अर्थव्यवस्था इन चीज़ों से मजबूत नहीं होने वाली। भारतीय अर्थव्यवस्था मजबूत होने वाली है यहाँ का स्वरोजगार मिले, यहाँ का युवा यहीं पे नौकरी मिले, तब जाके मजबूत होगा, सक्षम भारत होगा।
राजस्थान में लगभग 200 विधानसभा सीटें हैं, क्या उम्मीद लग रही है इस बार कांग्रेस की?
देखो, कांग्रेस की सबसे पहले क्या होता है कि जो विपक्ष की भूमिका जो पार्टी कितनी बेहतरीन तरीके से निभाती है, ये महत्वपूर्ण है सरकार रिपीट होने और ना होने में। तो यहाँ की जो भारतीय जनता पार्टी ने तीन तो अध्यक्ष चेंज कर दिए, कोई भूमिका ही नहीं है इन लोगों की।
किस बिहाव पे ये चुनाव लड़ेंगे, यही समझ से परे है। तो यहाँ पे आपस में खींचातान चल रही है। माननीय मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे जी का गुट अड़ रहा है, इधर नरेंद्र मोदी जी फिर किसी को थोप देते हैं। यहाँ कोई किसान वर्ग का आदमी जाट समुदाय से अगर प्रदेश अध्यक्ष तीन साल मेहनत करता है, उसको चुनाव के नज़दीक हटा दिया जाता है। तो ये जो राजनीति है, ये भारतीय जनता पार्टी को वर्तमान समय में राजस्थान में कमज़ोर किया है इसने, और एक विपक्ष की भूमिका भी वो किसी तरह से नहीं निभा पा रहे हैं। अब देखिए कांग्रेस का, कांग्रेस ने यहाँ काफ़ी सारी जन कल्याणकारी योजनाएं हैं और अभी हमारे इसमें कोई ट्रांसपेरेंसी है, बिल्कुल पूरा लोकतांत्रिक पद्धति से चलने वाली पार्टी है हमारी पार्टी। हमारी ही सरकार के मुखिया के खिलाफ हमारी ही सरकार के नेता ने अभी पैदल मार्च किया और हमने करके दिखाया।
यानी उसको तो विपक्ष ने सर इस तरीके से लिया कि इनकी आपसी फूट है वो।
नहीं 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 नहीं, विपक्ष का काम विपक्ष में हाजिरी करना था, वो तो किया नहीं, तो सत्ता पक्ष के ही लीडर ने
मतलब आप कह रहे मतलब आप कहना चाह रहे हैं सत्ता पक्ष ने विपक्ष की भूमिका भी निभा रहा है।
निभानी क्यों नहीं पड़ेगी? अगर आपकी आंखों के सामने कोई गलत कार्य हो रहा है, मैं उसका खुद विरोध करता हूं और मैं मानता हूं आपको भी विरोध करना चाहिए।
जी।
आपको भी ये चाहिए कि अगर आपकी आंखों के सामने कोई गलत
नहीं, हमको तो दिखाना चाहिए सर कि ये विरोध हो रहा है, ये इनके पक्ष में है।
नहीं नहीं, ये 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 देखो, ये मानवता की बात है, ये दिल की बात है, ये जुनून की बात है।
जी जी। जी।
जैसा आपका नाम है टुडे जुनून, उस उस जुनून के वो, वो जुनून निकलना चाहिए ना, चाहे सत्ता हो, चाहे किसी तरह के कोई भी तानाशाही रवैया हो, उसके खिलाफ आपको सड़कों पे उतरना पड़ेगा।
टुडे जी, टुडे जुनून।
और वर्तमान में कांग्रेस की जो जनकल्याणकारी योजना है उनका विरोध नहीं किया सचिन पायलट साहब ने, विरोध किया जो पेपर लीक हुई है उनका विरोध किया, और वो जायज़ भी विरोध है। बच्चा कोई पढ़ाई करता है, मेहनत करता है, पेपर लीक हो जाता है, तो ये सरकार की जिम्मेदारी बनती है। आज आपके इस चैनल के माध्यम से, टूडे जुनून के माध्यम से मेरी जिम्मेदारी बनती है, मेरा नैतिक कर्तव्य बनता है कि मैं सही जानकारी आपको प्रदान करूं। पार्टी का मैं पदाधिकारी होने के नाते मैं पार्टी के प्रति भी लॉयर रहूं, ये मेरी जिम्मेदारी।
मतलब पार्टी का विरोध नहीं हुआ है सचिन पायलट की तरफ से, सरकार के क्रियाकलापों का विरोध हुआ है, व्यवस्था के लेकर के।
नहीं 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 नहीं, इसमें इस सरकार की क्रिया, सरकार के देखो, हमने अट्ठानवे कामों में, 98 काम में हम सरकार के साथ खड़े हैं। अगर दो काम में विरोध किया है तो सरकार तुरंत प्रभाव से ए, सोचे और उनको पुनरावृत्ति नहीं हो ऐसा कार्य करे।
जी। एक सर मेरा अंतिम प्रश्न है, राजस्थान की जनता आपको देख रही है, क्या मुद्दे रहेंगे इस बार चुनाव में और क्या उनको आश्वासन देना चाहते हैं?
इस बार हमारे पास बेरोजगारी एक प्रमुख मुद्दा है।
जी।
बाकी एक जो मुद्दा और मुद्दा है वो पेपर लीक से रिलेटेड मुद्दा था, तो बेरोजगारी पे भी हमारे को कमांड कसनी चाहिए।
जी।
और आ, ये जो पेपर लीक वाला है इसके लिए तो एक कानून लेके आना चाहिए, ऐसा कानून जिसकी बदौलत अपराधी सलाखों के पीछे जाए और दोबारा दुस्साहस नहीं करे कि पेपर लीक जैसी घटनाक्रम कोई करे, क्योंकि भविष्य के साथ हम खिलवाड़ नहीं कर सकते।
हम राजस्थान के युवा के साथ कोई खिलवाड़ नहीं कर सकते, राजस्थान की जनता के साथ हम खिलवाड़ नहीं कर सकते। तो हम ऐसा कार्य करें जिसकी बदौलत युवाओं में विश्वास आए, जनता में विश्वास आए। पेपर लीक प्रमुख मुद्दा है।
तो ये थे हमारे साथ में Sumer Singh चारण जी, जिनका मानना है कि जो कांग्रेस की जो सरकार है उसने काफ़ी अच्छे से सुदृढ़ तरीके से यहाँ पर जो व्यवस्था है उनको सुचारू रूप से चलाया। अभी के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, फिर किसी और शख्सियत के साथ आपसे करते हैं मुलाकात। नमस्कार।